दोस्तों नमस्कार। दोस्तों राजस्थान में अब गुंडागिर्दी, दादागिरी या दबंगई करने वालों की खैर नहीं है, क्योंकि राजस्थान में जब से सरकार भाजपा की बनी है उसके बाद से कई ऐसे संदेश देने की कोशिश पुलिस कर रही है और ये सीधा सीधा मैसेज उन अपराधियों को दे रही है कि अगर आप समय रहते सुधर जाओ, नहीं तो आपके भी हाल खराब हो सकते हैं, आपने सोचा नहीं होगा ऐसी कार्यवाही आप पर हो सकती है। 23 दिसंबर 2023 को राजस्थान के जोधपुर जिले के बिलाड़ा क्षेत्र के लांबा गांव में देर रात्रि एक महिला के घर में उनके ही गांव के दो लड़के घुसे, चोरी करने की नीयत से घुसे थे और जैसे ही उस घर में सो रही 27 साल की अंजू की नींद खुली तो पकड़े जाने के डर से उन दोनों ने, अनिल और साहिल दोनों ने उस अंजू पर धारदार हथियारों से वार कर दिया और 27 साल की उस महिला की मौत हो गई। इतना ही नहीं, उसके साथ सो रही एक साल की उसकी बेटी काव्या को भी उन्होंने नहीं बख्शा और अंजू के पास उसकी 12 साल की भतीजी भी सो रही थी, उस पर भी वार कर दिए। इस पूरे मामले में पुलिस ने तुरंत प्रभाव से अनिल और साहिल, जो दोनों आरोपी उसी के गांव के थे, उनको गिरफ्तार तो कर लिया था, लेकिन पिछले दिनों पुलिस और प्रशासन की टीम ने अनिल के घर जाकर के चार जेसीबी मशीनों से उसके पूरे कर दिया और साहिल की पूरी संपत्ति जब्त कर ली है और आने वाले दिनों में उसका भी घर वह बिखेर दिया जाएगा। यानी कि जिस तरीके से यूपी की खबरें हम लोग सुनते थे, बुलडोजर चलता था, वैसा ही बुलडोजर अब आरोपियों के घर पर राजस्थान में भी चल रहा है। कुछ समय पहले जयपुर में एक बुजुर्ग महिला की चैन लूटकर ले जाने वाले आरोपियों को पुलिस ने अर्धनग्न करके उनको बाजार में घुमाया था। वहीं इसके अलावा सुखदेव सिंह गोगामेड़ी के हत्यारे रोहित सिंह के घर को भी पुलिस ने नागौर में जाकर के जेसीबी मशीनों से ध्वस्त कर दिया था। मैं चाहूंगा कि इस वीडियो को शेयर करें, हर व्यक्ति तक पहुंचाएं और इस प्रकार की खबरों और घटनाओं के बाद, पुलिस की कार्रवाई के बाद कहीं ना कहीं अपराधियों में खौफ का माहौल है।